तो पेस्ट के लिए बहुत ही घातक kitnashak जो है वो हमने तैयार कर लिया है और इससे सभी तरह के जो पेस्ट और इंसेक्ट जो हैं वो इजीली किल हो जाते हैं। तो कैसे ये बनाया गया है, कैसे इस्तेमाल करना है, कितनी मात्रा में इसका इस्तेमाल करना है, डिटेल इन्फॉर्मेशन जो है आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। Good morning friends, welcome back to your channel MyCute Homegarden. तो आज मैं आपको कनेर के फूलों से बहुत ही घातक kitnashak जो है वो तैयार करके दिखाने वाला हूँ। आपको बता देता हूँ कि कनेर के जो फूल होते हैं वो पॉइजनस होते हैं, तो इसी पॉइजन का इस्तेमाल करके जो है हम बहुत ही घातक kitnashak जो है वो बनाने वाले हैं, जिससे हर तरह के इंसेक्ट जो हैं वो मर जाएंगे और वो दोबारा कभी भी लौटकर नहीं आएंगे। लेकिन इसको बनाने की सही विधि आपको पता होनी चाहिए और मात्रा का भी पता होना चाहिए। ज़्यादा कंसनट्रेटेड सॉल्यूशन जो है वो घातक साबित हो सकता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि जो kaner ke phool हैं उनको आपको इकट्ठा कर लेना है, चाहे वो फ्रेश हो चाहे वो ड्राई अप हो, दोनों का जो असर होता है वो बराबर होता है। तो ये मैंने कनेर के जो फूल हैं वो इकट्ठे कर लिए हैं और पूरा जहाँ पर स्टैक को ही मैंने कट कर दिया है और फ्लावर जो है आ जाएंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि इसको जो है वो बॉयल करना है करीबन पाँच मिनट तक। बॉयल करने से इसका जितना भी रस होगा वो अच्छी तरीके से जो है वो निकल जाएगा। तो पाँच से दस मिनट आप इसको बॉयल कर लिए। बॉयल करने के बाद आपको क्या करना है, इसको ठंडा करना है और ठंडा करने के लिए आपको कम से कम जो है वो उसे एक दिन देना है। तो एक दिन के लिए आप इस सॉल्यूशन को जो है वो बिल्कुल ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि ये ठंडा हो जाए और फूलों से जो रस है वो अच्छी तरीके से निकल जाए और ज़्यादा जो है वो असर कर सके और सही तरीके से ये असर कर सके और जितने भी इंसेक्ट हैं उनको किल कर सके। तो मैं इसको छोड़ देता हूँ एक दिन के लिए और एक दिन के बाद मिलते हैं और बताते हैं कि कैसे और कितनी मात्रा में जो है इसका इस्तेमाल किया जाएगा। तो एक दिन के बाद आपका स्वागत करता हूं। तो एक दिन के बाद हमने जो बॉयल किया था उसको छोड़ दिया है। अब क्या करना है, इसके अंदर से जितने भी फ्लावर हैं उन सभी को जो है वो मैं अच्छी तरह से पहले मैश कर लूँगा और मैश करने के बाद उनको निचोड़ के इसके अंदर जो है वो फेंक दूंगा। तो इसको जो भी वेस्ट बचेगा उसको हम अपने किचन वेस्ट के अंदर डालकर जो है वो कंपोस्टिंग वगैरह कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये जो सॉल्यूशन अभी तैयार हुआ है ये काफ़ी कंसनट्रेटेड है।
तो इसको जो है वो डिल्यूट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फ्लावर पे आप इसका सीधा इस्तेमाल जो है वो कर सकते हैं, लेकिन मैं कहूँगा कि डिल्यूट कर ले तो ज़्यादा बेहतर जो है वो रहेगा, क्योंकि फूलों को हम जो है वो खाते नहीं हैं, इसलिए फूलों के ऊपर बिना किसी डर के इसका इस्तेमाल जो है वो किया जा सकता है कंसनट्रेटेड सॉल्यूशन का भी। लेकिन मैं इसको जो है वो डिल्यूट कर रहा हूँ ताकि मैं वेजिटेबल वगैरह पे भी इसका इस्तेमाल जो है वो कर सकूँ। तो कम से कम 10 से 15 लीटर के अंदर जो है आपको इसको डिल्यूट करना है, तो मैं भी यही कर रहा हूँ। ये देखिए मैंने एक जो है वो 10 से 15 लीटर के आसपास की जो बाल्टी है वो ले ली है और इसके अंदर पूरी तरह से जो है इसको डिल्यूट कर दिया है। तो ये डिल्यूटेड सॉल्यूशन भी जो है वो इंसेक्ट पे या पेस्ट पे जो है वो बहुत अच्छा असर करने वाला है। और अब मैं इसको इस्तेमाल करने के लिए जो है वो एक स्प्रे बॉटल में भरने वाला हूँ। तो ये आप देख सकते हैं कि स्प्रे बॉटल के अंदर मैंने इसको जो है वो भर लिया है और इसको थोड़ा सा छान लीजिएगा ताकि बॉटल के अंदर जो फ्लावर है मोटे-मोटे वो ना आए और जो हॉल है वो ब्लॉक ना हो जाए। तो अब आपको क्या करना है कि जितने भी इंसेक्ट आपके गार्डन में, देखिए बदलते मौसम में अक्सर ये देखा गया है कि इंसेक्ट का जो अटैक है, पेस्ट का जो अटैक है वो ज़्यादा होता है। और इस टाइम आपको ये येलो इंसेक्ट जो है आपके नज़र आ रहे होंगे वेजिटेबल और दूसरे प्लांट्स के ऊपर। तो ये प्लांट्स के ऊपर मैं जो है वो स्प्रे करने वाला हूँ और स्प्रे करके अच्छी तरह से इसको वॉश कर दीजिए। तो इसके ऊपर ये जो पानी है वो ठहर जाएगा और इंसेक्ट जो है वो दोबारा कभी भी वापस नहीं आएंगे। और इसके ऊपर एक बार छिड़काव करने के बाद आपके जो इंसेक्ट हैं, जो पेस्ट इसके ऊपर अटैक हुआ है, वो सारे के सारे मर जाएंगे। तो अच्छी तरीके से स्प्रे कर दीजिएगा और करीबन एक से दो दिन लगातार आप इसको जो है वो स्प्रे करते रहिए तो अच्छा जो रिजल्ट है वो आपको मिलेगा और सभी तरह के इंसेक्ट जो है वो गायब हो जाएंगे, आपको उनसे छुटकारा मिल जाएगा। तो यहाँ पर कुछ वेजिटेबल के प्लांट हैं, उनके ऊपर भी पेस्ट अटैक हुआ है, तो उनको भी मैं किल करने के लिए इसका इस्तेमाल जो है वो कर सकता हूँ, लेकिन अच्छी तरीके से डिल्यूट करने के बाद इस चीज़ का ध्यान रखें। और जब दो दिन स्प्रे कर दें तो हफ्ते दस दिन के बाद नॉर्मल पानी से भी वेजिटेबल के प्लांट को जो है वो वॉश करना ना भूलें। तो उम्मीद करूंगा कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। पसंद आया तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching my video and we will meet in next video.